तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed Star के नेक्स्ट Novel के एपिसोड नंबर 194 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng वर्चुअल यूनिवर्स में आके सारी चीज़ों के बारे में जानने लगा था और अब फिर Luo Feng उन सब के जाने के बाद Luo Feng अपने लैपटॉप के सामने बैठकर सारे टेक्निक ड्रॉप को देखने लगता है, जहाँ पे वो कहता है कि मुझे गोल्डन हॉर्न बीस्ट के इनहेरिटेड मेमोरी के कारण वहाँ पे कई सारे टेक्निक्स मौजूद है, इसलिए मुझे यहाँ पे उसके लिए कोई खरीदने की ज़रूरत नहीं है। वहीं पे मोसा क्लैन तो उसने अपने इनहेरिटेड मेमोरीज को नहीं लिया है, लेकिन उसका टैलेंट बहुत बड़ा है और उसकी नेचुरल एबिलिटीज़ और बैटल एबिलिटीज़ भी दोनों बहुत ही हटके हैं, इसलिए मेरी ये बैटल टेक्निक्स उससे अफेक्ट नहीं होगी। और अब फिर Luo Feng वहाँ के फाइटर चॉइस को ओपन करता है, जिसमें कई सारे कॉम्बैट वेपन वेपन चॉइस होते हैं। और अब फिर Luo Feng वहाँ पे level five genetic energy weapon gold shadow blade होता है, जिसके लिए Luo Feng को 12 पॉइंट्स लगने वाले थे। और अभी के मर्तबा Luo Feng के पास पहले से ही टेन थाउजेंड पॉइंट्स थे। और अब फिर Luo Feng वहाँ पे एक लेवल फाइव एब्सोल्यूट वाइट को चूज करता है, जो कि एक सील्ड होता है। उसके लिए Luo Feng को एट पॉइंट्स लगते हैं। वहीं पे वो उस पे डिजाइन भी सेट कर देता है, जहाँ पे सिक्स एडेड सील डिजाइन लगा हुआ होता है। और अब फिर ये gold shadow blade absolute war shield वो मोसा क्लैन के लिए होता है, क्योंकि Luo Feng इसे यूज करके मोसा क्लैन के लिए और भी ज़्यादा अच्छे से करना चाहता था। और अब फिर Luo Feng बैटल टेक्निक्स को खोलता है, जहाँ पे वो एक अच्छा सा बैटल टेक्निक्स को खोजता है। और अभी के मर्तबा बबाता भी उसे हेल्प कर रही होती है, जिसके कारण वो बहुत जल्दी ही एक बैटल टेक्निक को देख लेता है। और अब फिर वहाँ पे एक और चीज़ देखता है कि एक फाइटर के लिए उसे nine thread fates controller flight कैसा रहेगा। और अब फिर Luo Feng सब उसे खोलता है तो ये देखकर बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है कि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था। अब यहाँ पे उसके लिए थाउजेंड पॉइंट्स चाहिए थे और कई तो ऐसे थे जिसके लिए मिलियंस तक चले जा रहे थे। और अब फिर यहाँ पे बबाता ये देखकर कहती है कि ये टेक्निक ये ऐसे है कि ये एब्सोल्यूट वॉरियर कभी भी फैलाते नहीं है, ये उनके खून पसीने का मेहनत है। यहाँ तक कि तुम्हारे टीचर का सोल इम्प्रिंट वो भी एक स्पेशल और पावरफुल था, लेकिन मेरे एस्टिमेशन के मुताबिक यहाँ पे उसकी कीमत टेन थाउजेंड पॉइंट्स होगी और यहाँ पर ये बहुत कम थी। यहाँ तक कि Luo Feng जो कि स्टार लेवल का बंदा था उसके पास भी टेन थाउजेंड पॉइंट्स थी। ये देखकर Luo Feng भी इसकी हामी भरता और फिर Luo Feng ऐसे ही चूज करने लगता और थोड़ी देर बाद ही वो सारी चीज़ों को खत्म कर देता और अभी के मर्तबा उसके पास टेन थाउजेंड पॉइंट्स थे, वो सब उसी में ख़त्म हो चुके होते और आधे घंटे बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे हमें गोल्डन हॉर्न बीस्ट उस पर उसने जीरो पॉइंट्स खर्च किए होते। वहीं पे मोसा क्लैन उसने अपने 9820 पॉइंट्स को खर्च किए थे ताकि वो अपने लिए कंप्लीट सेट ऑफ टेक्निक और वेपन को खरीद सके।
अब यहाँ पे लू फैंग ने इल्यूजनरी बॉडी जिसको उसने 3200 पॉइंट्स में खरीदा था, वहीं पे मोर बेसिक सील्ड टेक्निक्स जिसको इल्यूजनरी सील्ड कहते हैं, वहीं पे उसका वर्थ 800 पॉइंट्स था। और ऐसे ही करके उसने कई सारे और खरीदे थे और लू फैंग ने खुद के लिए सिर्फ 180 पॉइंट्स ही यूज किए थे और उसने अपने लिए गोल्डन शैडो ब्लेड और एब्सोल्यूट सील्ड कोस्ट जिसकी पॉइंट में 20 पॉइंट्स थी, वहीं पे उसने टू लाइफ फ्रूट जिसकी कॉस्ट 100 पॉइंट्स थी, वहीं पे उसने 13 स्वेलिंग फ्रूट्स थी जिसकी कॉस्ट 60 पॉइंट्स थी। और ऐसे ही करके लू फैंग ने सारे पॉइंट्स को यूज किया था। और फिर हमें उसी शिप को दिखाया जाता है जहाँ पे वो अभी भी प्रोग्रेस करके आगे बढ़ रहा होता है। और फिर हमें उस शिप के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लू फैंग वहाँ की वाइन बॉटल और ग्लास को पकड़कर सामने टीवी को देखता है जहाँ पे स्क्रीन पर न्यूज़ प्रोग्राम चल रहा होता है। फिर वहाँ पे हमें बताया जाता है कि जीनियस बैटल खत्म हुए ज़्यादा लंबा नहीं हुआ था, लेकिन अभी के दरमियान ही लू फैंग के सारे पॉइंट्स खत्म हो चुके थे। और अब फिर लू फैंग वहाँ पर बैठकर कहता है कि मैंने अपने सारे टेक्निक्स पे सारे पॉइंट्स जाया कर दिए हैं, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि ये सब मुझे निराश नहीं करेंगे। और अब फिर बबाता भी उसे सारी चीज़ें समझा चुकी होती है। अभी के दरमियान हमें बबाता को दिखाया जाता है जहाँ पे लू फैंग बबाता से पूछता है कि आखिर मुझे कौन सी बैटल टेक्निक्स को सीखना चाहिए गोल्डन हॉर्न बीस्ट को ट्रेन करने के लिए। तो बबाता उसे कहती है कि तुम्हें अपने गोल्डन हॉर्न बीस्ट को अपने ट्रेनिंग बैटल टेक्निक्स पे ही रहना चाहिए, तुम्हें अभी अपने फाउंडेशन पे वर्क करना चाहिए। और अभी की मर्तबा गोल्डन हॉर्न बीस्ट उसे सिर्फ डिटीज ऑफ वर्ल्ड और एब्सोल्यूट स्पेस ही आती है, इसलिए तुम्हें उसे एब्सोल्यूट स्पेस पे ही रहने देना होगा ताकि जब वो इसे कंप्लीटली सीख जाए तो बाद में तुम अपनी फाउंडेशन को सॉलिड करने के बाद बाकी सारे बैटल टेक्निक्स को आराम से सीख सको। और अभी के दरमियान गोल्डन हॉर्न बेस्ट के इनहेरिटेंस मेमोरी में काउंटलेस से और भी ज़्यादा ट्रेस मौजूद थे और यहाँ पे उसके बहुत सारे ब्लेड टेक्निक्स ये सारी चीज़ें मौजूद थी, जिसके लिए लू फैंग को इतना सोचने की ज़रूरत भी नहीं थी। और अब फिर ऐसे ही करके वहाँ पे बबाता फिर से उसे समझाती है, जिसे मैं स्किप कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत लंबा जा रहा है। और अब फिर हमें समय को दिखाया जाता है जो मंथ ऐसे ही पास करने लगती है और हमें उस Z S N F grade ship को दिखाया जाता है जो कि वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी हेडक्वार्टर्स की तरफ बढ़ ही रही होती है। और अभी के मर्तबा लू फैंग भी अपना सारा टाइम वर्चुअल यूनिवर्स में बिता रहा होता है और वहाँ पे अभी के मर्तबा लू फैंग अपनी ट्रेनिंग को छोड़ वहाँ के सारी इंफॉर्मेशन को गैदर कर रहा था कि वहाँ क्या हो रहा था। और अब फिर हमें लू फैंग के इंटरनल वर्ल्ड को दिखाया जाता है जहाँ पे गोल्डन कॉन्टिनेंट ऑलरेडी 9000 किलोमीटर बड़ा हो चुका था। अब यहाँ पे लू फैंग जीनियस बैटल के दौरान ही उसका golden horn base universal level 9 में इवॉल्व हो चुका था। वहीं पे यूनिवर्सल लेवल 9 से डोमेन लॉर्ड के लिए नॉर्मली 500 ईयर्स लगते थे, लेकिन लू फैंग ने अभी अपने एफिशिएंसीज को 56 टाइम्स तक बढ़ा दिया था, जिसके लिए Luo Feng को सिर्फ 9 साल ही लगने वाले थे यूनिवर्सल लेवल 9 से डोमेन लेवल में जाने के लिए। और यहाँ पर तो उसके पास मोसा क्लैन की बॉडी भी थी जो कि लिटिल गोल्डन हॉर्न के बेस्ट को यूज करके उसके एब्सोल्यूट स्पेस को यूज कर रही और उसको सीख रहा होता है। वहीं पे अभी Luo Feng अपने ह्यूमन फॉर्म में आके अपने ब्लेड सील ट्रेनिंग और इल्यूजनरी टेक्निक्स को भी सीख रहा होता है। और अब फिर हमें virtual universe absolute beginning region training space of villa 1136 को दिखाया जाता है, जहाँ पे एक सील ट्रेनिंग स्पेस होती है जहाँ पे कंप्लीटली खाली होता है। और अभी हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे वो नंगे पाँव अपने पास से 6 edges seal absolute void seal लिए होता है। वहीं पे वो एक blood shadow blade life golden slate blade लिया हुआ होता है जो कि उसने उस सारे पॉइंट से खरीदा होता है। और तभी Luo Feng जोर से कहता है सिमुलेट बैटल, और वहां पे हमें ओपोनेंट को दिखाया जाता है जहाँ पे ओपोनेंट कोई और नहीं रोंगजुन होता है। और वहां पे वो उसको ऑर्डर देता है कि यहाँ पे उसके हाईएस्ट बैटल एबिलिटी जो कि रोंगजुन ने अपने जीनियसेस पाइनेकल बैटल में दिखाए होते हैं उसी के मुताबिक उसको सेट करने के लिए कहा होता है, ताकि Luo Feng उससे लड़कर अपने पावर के बारे में जान सके कि आखिर Luo Feng कहाँ पे विट स्टैंड करता है। और फिर हमें उस बड़े से ट्रेनिंग स्पेस को दिखाया जाता है जहाँ पे 50 किलोमीटर चौड़ा और 30 किलोमीटर लंबा होता है। और वहीं पे हमें दोनों बंदे को दिखाया जाता है जहाँ पे सामने रोंगजुन, वहीं पे सामने उसके Luo Feng खड़ा होता है। और फिर Luo Feng कहता है चलो शुरू कर दो। और फिर हमें दिखाया जाता है कि रोंगजुन की आंखें चमक उठती है और वो जैसे ही स्टार्ट बोलता है वो Luo Feng की तरफ बढ़ जाता है और Luo Feng भी कहता है आ जाओ। और अभी के दरमियान Luo Feng 18 Luo Feng बन जाता है जो कि अपने उस स्पेस ओरिजिन लॉ को यूज करके कर रहा होता है। और फिर वो 18 डेमन गोल्डन उसी की तरफ बढ़ जाते हैं और फिर दोनों एक दूसरे से टकराते हैं। Luo Feng अपने एक ही स्टेप से 10,000 टाइम्स फास्ट होकर उस पर अटैक कर देता है। और अभी के मर्तबा उसकी मूवमेंट शॉकिंगली फास्ट होती है, यहाँ तक कि उसकी ब्लेड वर्क भी पहले की तुलना टेरिफाइंग हो चुकी थी और ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई डेमन फ्लोट कर रहा है। और अभी के मर्तबा में Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे दोनों टकराते हैं, दोनों लाइटनिंग की तरह फास्ट होते हैं और दोनों दहाड़ रहे होते हैं थंडर की तरह। और हमें फिर सेवेज रोंगजुन को दिखाया जाता है जो कि अपने ह्यूज ब्लेड को स्वंग करके Luo Feng पे अटैक कर देता है। और अभी की मर्तबा देखा जाए तो Luo Feng उससे लड़ रहा होता है लेकिन Luo Feng को दिक्कत आ रही होती है। और ऑफेंसिव बैटल में देखा जाए तो जीनियस बैटल के दौरान सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट बोलान था। वहीं पे अगर बात की जाए मिस्टीरियसनेस की तो सबसे ज्यादा मिस्टीरियस बंदा हिप्नोटिस्ट जिया लाची होता है जो कि अपने हिप्नोटिज्म से किसी को भी बड़े आसानी से मार सकता था। वहीं पे अगर अनब्लॉकेबल की बात करें तो आज सबसे ऊपर आता था Luo Feng जो कि अपने स्काई पियर्सिंग फॉर्मेशन से किसी को भी मार सकता था। वहीं पे ब्रूटैलिटी की बात करें तो सेवेज की ब्लेड वर्क बहुत ज़्यादा ब्रूटल थी, इसके सामने जो भी आता वहां पे सेवेज उसको मार देता। और इसी के मुताबिक सारे की कैटेगरीज में बटे हुए थे।
और अब फिर यहाँ पे उन सब की लड़ाई थोड़े से मिनट्स के लिए होती है और यहाँ पे Luo Feng हार चुका होता है। और हमें फिर ट्रेनिंग स्पेस को दिखाया जाता है जहाँ पे Luo Feng वहाँ फिर से हील हो जाता है और रोंगजुन गायब हो चुका होता है। यहाँ पे Luo Feng ने जो ओपोनेंट बनाया होता है वो बहुत ही ज़्यादा रियल होता है, लेकिन यहाँ पे उसकी स्पेस लिमिटेड होती है जिसके कारण वहाँ पे Luo Feng को भी परेशानी होती है। फिर Luo Feng स्माइल करते हुए कहता है कि इसकी इंप्रूवमेंट इसकी इंप्रूवमेंट तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, मेरी क्लोज कॉम्बैट उतनी भी अच्छी नहीं है, मैं अपने क्लोज कॉम्बैट के मुताबिक हंड्रेड जीनियसेस बैटल में आ सकता हूँ। और यहाँ पे Luo Feng की सबसे वीक पॉइंट उसकी क्लोज कॉम्बैट होती है। और अभी के मरतबा Luo Feng ये डिसाइड करता है कि मैं अपने क्लोज कॉम्बैट को ही अपग्रेड करूंगा, क्योंकि अगर कोई भी बंदा उसके क्लोज में आ जाए तो Luo Feng के लिए सबसे बड़ा डिसएडवांटेज था। अब अभी के मर्तबा Luo Feng तो एक कंट्रोलर था जिसके मुताबिक वो दूर से ही किसी को भी मार सकता था, इसी कारण Luo Feng का क्लोज कॉम्बैट उतना ज़्यादा वीक हो रहा था। और अब फिर हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे उससे बबाता कहती है कि तुम्हें ये करना चाहिए, और फिर वो कहता है कि Luo Feng तुम्हारे पास इतना टाइम नहीं कि तुम ट्रेनिंग में दे सको, अब यहाँ पे दूसरा बदल चुका है, तुम्हारी मोसा क्लैन वो ऑलरेडी मास्टर है क्लोज कॉम्बैट में, इसलिए तुम्हें अपने आप को इल्यूजनरी टेक्निक्स में परफॉर्म करना चाहिए और उसे सीखना चाहिए। और इसलिए तुम्हें अपने तीन बॉडी, जो कि एक भी बॉडी किसी चीज़ को सीखेगी तो तीनों बॉडी उसको सीख लेगी, इसलिए तुम्हें इन सब सारी चीज़ों पे अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। और अब फिर बबाता उसे बाकी सारी चीज़ें बता देती है जिसे भी मैं भी स्किप करता हूँ। और अब फिर Luo Feng आगे चलकर बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करने लगता है। फिर ऐसे ही दो साल तीन महीने बीतने के बाद Luo Feng फाइनली रोंगजुन को हरा देता है क्लोज कॉम्बैट में मुताबिक। और यहाँ पे Luo Feng ने इन दो साल और तीन महीनों में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस भी किया होता है। और इसके बाद Luo Feng उससे कहता है कि मैंने आखिरकार रोंगजुन को हरा दिया है, लेकिन ये अभी रोंगजुन उसी समय का था जब ये जीनियस बैटल हो रहा था और अभी के मर्तबा वो और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो चुका था, इसलिए Luo Feng ये डिसाइड करता कि वो रिलैक्स नहीं करेगा। और अब फिर तीन साल का जर्नी दिखाया जाता है जहाँ पे वो थाउजेंड अब बंदे जो कि एब्जॉर्ब किए गए थे वो भी रिलैक्स नहीं हुए थे, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की थी और अपने पावर को बहुत ज़्यादा इवॉल्व करा दिया था। कई बंदे तो ऐसे भी थे जो कि अपने यूनिवर्सल लेवल में ब्रेक थ्रू कर चुके थे। और फिर हमें यहाँ दिखाया जाता है कि सबको रोंग जुन वू का और पातालो सबको एट थाउजेंड पॉइंट्स मिले हुए थे, उन्होंने सब चीज़ खरीदा था जो कि उनके मुताबिक था, लेकिन अभी के मर्तबा उनके लेवल इतने हाई नहीं थे, इसलिए उन्होंने अपने टेन थाउजेंड पॉइंट्स को उतना ज़्यादा खर्च नहीं किया Luo Feng के जैसे ही। और अभी वो सब भी अपनी ट्रेनिंग से बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सके थे। और अब फिर हमें सीन चेंज का यूनिवर्स शिप के हॉल में दिखाया जाता है जहाँ पे वही स्किनी बंदा Luo Feng से कहता है कि योर मैजेस्टी हम लोग बस वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के हेडक्वार्टर्स में आने ही वाले हैं। और Luo Feng भी हामी भरता और अब फिर तीन सालों के बाद Luo Feng फाइनली यहाँ पे आने वाला था। और Luo Feng कहता है कि मैं यूनिवर्स को फील कर पा रहा हूँ कि ये अनफैथमेबल है। और यहाँ पे वो पूरे यूनिवर्स के मिस्ट्रीज, प्रोफाउंडनेस और सारी चीज़ों के बारे में सोचता है। और यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे मेनली अनडाइंग बीइंग या नॉर्मल अनडाइंग बीइंग रहते हैं और अभी के मर्तबा मुझे और भी ज़्यादा हार्डवर्क करना है। और यहाँ पे Luo Feng डिसाइड करता है कि मेरे पास गोल्डन हॉर्न बेस्ट है, मोसा क्लैन की बॉडी है, यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ज़्यादा रेयर है, लेकिन यहाँ पे यूनिवर्स में ऐसे कई सारे बंदे जो कि इससे भी ज़्यादा पावरफुल है, इसलिए मुझे और भी ज़्यादा मेहनत करनी है, इसलिए मुझे अभी नीचे नहीं देखना है और मुझे आगे बढ़ना। और फिर हमें उस शिप को दिखाया जाता है जो कि अपने एक्चुअल यूनिवर्स में एंटर करने लगता है। टेन से वन तक काउंटिंग होता है और पूरा शिप हिलने लगता है और दस सेकेंड बाद वो सारी नॉर्मल हो जाती है। और फिर हमें एक्सटर्नल सिमुलेशन के हंड्रेड परसेंट को दिखाया जाता है, जहाँ का पूरा हॉल ट्रांसपेरेंट होकर बाहर के स्पेस को दिखाया जाता है, जहाँ पे Luo Feng ये देखकर बहुत ज़्यादा स्टन हो जाता है क्योंकि वो वर्चुअल यूनिवर्स हेडक्वार्टर्स थी और वहाँ की टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस थी। और अभी के मरतबा वो ओल्ड मैन कहता है कि योर मेजेस्टी हम लोग फाइनली आ चुके हैं। और अब फिर हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि यूनिवर्स शिप में खड़ा होता है और कहता है कि ये ये तो कॉन्टिनेंट हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक एंडलेस कॉन्टिनेंट फ्लाई कर रहा होता है, यहाँ तक कि नंगी आंखों से उसको देख पाना नामुमकिन था, एक छोर से दूसरे छोर तक ये बहुत लंबा था, वहां पर खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। और अब फिर हमें दिखाया जाता कि वो वास्ट कॉन्टिनेंट्स के चारों तरफ प्लैनेट्स, स्टार, नेबुला, ये सारे हेवनली बॉडी वहां पे घूम रही थी। और अब फिर Luo Feng उन सबको देख रहा था, लेकिन अभी के मर्तबा Luo Feng जिसने इतने सारे अजूबे को देख लिया था वो भी इस नज़ारे को देखकर शौक हो जाता है। और यहाँ पे वो बंदा कहता है कि योर मिनिस्ट्री ये वर्चुअल यूनिवर्स रियलिटी है, ना कि ये वर्चुअल यूनिवर्स में है। और यहाँ पे Luo Feng ये देखकर स्पीचलेस हो जाता है और कहता है कि ये ये तो बहुत बड़ा है। और हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे जितने भी स्टार्स और प्लैनेट्स होते हैं वो एक डॉट की तरह दिख रहे थे, यहाँ तक कि यूनिवर्सल सिर्फ जैसे जैसे क्लोज जाते रहे वो वैसे ही वैसे दूर जाने लगता। और फिर Luo Feng अपनी सांसों को रोकते हुए कहता है कि ये ये तो इतना बड़ा प्लानट है कि किसी भी नॉर्मल प्लानट से टेन मिलियन टाइम्स बड़ा है। तो ये सुनकर यहाँ पे वो कहता है ओल्ड मैन की योर मिनिस्ट्री यहाँ का हेडक्वार्टर्स कैसा है। अब यहाँ पे Luo Feng उससे क्यूरियोसिटी होकर पूछता है कि आखिर ये हेडक्वार्टर्स कितना बड़ा है। तो ये सुनकर वो ओल्ड मैन कहता है कि अगर हम लोग इस यूनिवर्स को ट्रैवल करें बिना डार्क यूनिवर्स के तो हम लोग सिर्फ अपनी यूनिवर्सल स्लिप पे रिलाई होकर फ्लाई करें तो यहाँ से एक साइड से दूसरे साइड आने में भी टेन इयर्स का समय लग जाएगा। अब ये सुनकर तो Luo Feng शॉक हो जाते हैं। और यहाँ पे आप लोग जो भी साइंस के बारे में जानते हैं वो लोग भी शॉक हुए होंगे क्योंकि इसका अकेला का डायमीटर वन लाइट ईयर्स है, क्योंकि एक जगह से उस जगह पे जाने के लिए टेन ईयर्स लग जाने वाले थे। और अब फिर हमें यहाँ का बताया जाता है कि वन लाइट ईयर यहाँ पर 90 ट्रिलियन किलोमीटर होता है और यहाँ पे अर्थ का डायमीटर ही टेन थाउज़ेंड किलोमीटर था। और इसी कारण यहाँ पे जितने भी डिस्टेंस स्टार्स और प्लैनेट्स थे वो यहाँ ना के बराबर दिख रहे थे। और हमें दिखाया जाता है कि उस कॉन्टिनेंट जो कि बहुत ज़्यादा होता है वो बड़ा और वो वहीं पे फ्लोट कर रहा होता है। और अब फिर हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जहाँ पे वो उससे पूछता कि आखिर इतना बड़ा कंटिनेंट आखिर ये आया कहाँ से, आखिर ऐसा क्या है कि ये इतना बड़ा कॉन्टिनेंट इस यहाँ पे फ्लोट कर रहा है, ऐसी कौन सी मिस्टीरियस प्लेस से मिस्टीरियस कौन सी चीज़ है जो इसको इतने बड़े टेन ईयर्स लाइट ईयर्स के डायमीटर जैसे स्पेस को बनाए रखी है। तो ये सुनकर वो ओल्ड मैन भी कहता है कि मुझे भी कुछ आइडिया नहीं है। अब यहाँ पे लू फैंग भी उससे कुछ नहीं पूछता और अब फिर हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जहाँ पे उसका शिप वैसे वैसे कंप्लीटली पास आने लगता है और अब फिर तेरह घंटे बाद वो फाइनली आ जाते हैं वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी हेडक्वार्टर्स में। और अभी के मर्तबा लू फैंग आते समय कई सारी चीज़ों को देखा होता है जहाँ पे ब्यूटी परफेक्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन सारी चीज़ें होती है उस कॉन्टिनेंट में मुताबिक। और अब फिर यहाँ पे हमें उस ओल्ड मैन को दिखाया जाता है जहाँ पे वो उससे कहता है कि योर मिनिस्ट्री यहाँ के सारे स्टार्स प्लैनेट्स नेब्यूला वो सारे कॉन्टिनेंट को सराउंड किए हुए हैं। असल में वो एक टेरिफाइंग टेक्नोलॉजी वेपन से यहाँ पे अगर किसी का अटैक होता है तो वो उस पर अटैक कर सकते। तो ये सुनकर लू फैंग भी हामी भरता है। और अभी के मर्तबा हमें बताया जाता है कि कंपनी ने इन सारे प्लैनेट्स और स्टार्स को बहुत ही इजीली कंट्रोल कर पाते हैं क्योंकि ये उनका ही बनाया हुआ है। यहाँ तक कि एक अनडाइंग बीइंग वो भी एक स्टार से बड़े ही आराम से खेल सकते हैं। और अभी के मर्तबा वर्चुअल कंपनी अनबिलीवेबल टेक्नोलॉजी को यूज करती है, यहाँ तक कि एक सेक्टर लॉर्ड का बंदा भी उसको अपना वेपन बना सकती है। और बात करें उसके मेन वेपन की तो उतना डिफेंस इतना सिंपल नहीं होने वाला। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि जो वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी जो अपने डिफेंस में एक स्टार्स को ही पूरे तरह से अपने लिए वेपन बना लेता है तो उसकी डिफेंस सिस्टम कितनी ही ज़्यादा टेरिफाइंग होगी। और अब फिर हमें यूनिवर्सल शिप को दिखाया जाता है जो कि कुछ ही मिनट बाद स्लो डाउन होके वहाँ पे नीचे उतर जाता है। लू फेंग और सेक्टर लॉर्ड साहू वहाँ पे नीचे उतर जाते हैं। और अब फिर जैसे ही लू फेंग नीचे उतरता वहाँ पे दस औरतें और आदमी पहले से ही खड़े होते हैं अपने यूनिफॉर्म में लू फेंग के लिए। और यहाँ पे तभी वहाँ का हमें दिखाया जाता है कि एक नाइट फेंग जो कहता है योर मैजेस्टी लू फेंग, हम लोग आपके ही इंतजार में खड़े थे। और अब फिर हमें यहाँ पे लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि उस ओल्ड मैन से कहता है थैंक्स साहू। और अब फिर वो सेक्टर लॉर्ड साहू भी स्माइल करते हुए कहता है कि ये मेरा ऑनर है कि मैंने आपको तीन साल तक आपकी सेफ्टी में रहा। और अब फिर वो कहता है कि अब हमें अलग होना चाहिए। और अब फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। और अब फिर हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जो कि उसी आदमी जो कि silver armour green hood man होता है उसके पीछे ही चलने लगता है। और हमें आगे चलते चलते उनके रास्ते में दिखाया जाता है जहाँ पे तीन बंदे पहले से ही वेट कर रहे होते हैं और वो तीनों भी लू फैंग का ही वेट कर रहे होते हैं। कहते हैं योर मिनिस्ट्री हम आपका इंतजार कर रहे थे। और ये वही बंदे होते हैं जहाँ पे लू फैंग ने अपने सारे सामान परचेज किए होते हैं और यहाँ पे वो सारी चीज़ें डिलीवर होने के लिए आई हुई होती है। और यहाँ पे Luo Feng उनसे वो सामान लेकर उन्हें थैंक्स कर देते और अब फिर Luo Feng वहाँ पे जैसे ही आता है वहाँ पे पहले से ही लॉन्ग यून वुका जियांग मो ऐसी सही सारे बंदे वहाँ पे मौजूद होते हैं। और अभी के मर्तबा इन तीन सालों में उन्होंने अपने बहुत सारे दोस्त भी बना लिए होते हैं जो कि उनके आगे चलकर मदद करने वाले थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके थे और उनके लिए कोई भी ऑप्शन नहीं था जिसके मदद से वो अपने स्ट्रॉन्गर बंदे को ही अपना फ्रेंड बना सकते हैं। और अब की मर्तबा वहाँ पे Luo Feng उन सबको देखता है तो देखता है कि वहाँ पे रोंगजू नहीं आया। तो ये सुनकर मान का प्रिंस वुका उससे कहता है कि वो यहाँ जल्दी आने वाला है, वो अभी हेडक्वार्टर्स के नज़दीक है। और अब फिर वो लोग एक साथ आके बैठ जाते हैं। और अब फिर हमें वहाँ एब्सोल्यूट बिगनिंग रीजन को दिखाया जाता है जहाँ पे आठ बंदे एक दूसरे के साथ बैठे हुए होते हैं और वो एक सर्कल बना के वहीं पे होते हैं। और अब फिर हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे वो बुलान को देखता है और अभी की मर्तबा वो बुलान को भी यहाँ पे बुला लेता है। और अब फिर हमें बताया जाता है कि बुलान ये सारी जीनियसेस जो कि टॉप ट्वेंटी में थे वो सभी एक दूसरे के फ्रेंड बन चुके थे। और क्योंकि यहाँ पे बुलान वो भी बहुत ज़्यादा अकेला फील कर रहा था कि वो यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है और यहाँ पे उसका कोई दोस्त नहीं, इसलिए उसने सारे बंदे को अपना दोस्त बना लिया था। अभी के मर्तबा वो सारे बंदे एक दूसरे के साथ टाइम पे स्पेंड करते और अब फिर यहाँ पे छः घंटे बाद ही सारे वन थाउजेंड बंदे एक साथ आ चुके होते हैं। और अब फिर तभी एक बंदा आके बोलता है अटेंशन सारे लोग, और यहाँ पे कहता है सब लोग मुझे फॉलो कर। और हमें एक बंदे को दिखाया जाता है जो कि एक रेड आई ड्रेस्ड होता है और उसने व्हाइट रॉब पहना हुआ होता है और वो अपने अंदर से ऑरा इमिट कर रहा होता है, जिसे देखकर वो सारे थाउजेंड न्यूट्स अपने अंदर डर को महसूस करने वाले थे। और अभी के मर्तबा वो पर्सन ऐसा था कि ऐसा लग रहा था कि कोई बंदा एक जहरीले सांप को फेस कर रहा है। और अब फिर यहाँ पे उन सारे थाउजेंड बंदे को लेकर वो स्नेक वाला बंदा वहां से निकल जाता है शिप पे। और अभी के मर्तबा Luo Feng की राहत में आती है क्योंकि उसके ऑरा के मदद से वहाँ के सारे जीनियसेस वहाँ पे दब चुके थे, क्योंकि उसकी ऑरा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी। अब यहाँ पे तभी वहाँ पे शिप के आने के बाद वो सबको कहता है कि अटेंशन और तुम सब प्लीज यहाँ पे शिप में एंटर हो जाओ। और अब फिर हमें Luo Feng और बाकी सबको दिखाया जाता है जहाँ पे उस शिप को देखकर Luo Feng शौक हो जाता है। और अभी के मर्तबा वो शिप को देखता है जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज होता है, लेकिन वो भी सिंपल बना हुआ होता है, लेकिन उसकी इंटायर शिप की जो शेप होती है वो एक मछली की तरह बनी हुई होती है। और अब फिर हमें वहाँ के अंदर के बारे में दिखाया जाता है कि वहाँ का पूरा स्ट्रक्चर फिश की तरह होता है, उसकी टेल होती है जो कि वेव कर रही होती है, वहाँ का पूरा लेंथ थाउजेंड मीटर्स होता है। वहीं पे उसके स्टोमिक में एक केबिन डोर लगा होता है जहाँ पे उन सबको जाना था। और अब फिर यहाँ के थाउजेंड जीनियसेस में ऐसे कई ही बंदे थे जो कि इस शिप के बारे में जानते थे और बाकी सब तो वहाँ पे शौक हो चुके थे कि क्या ऐसा शिप भी यहाँ पे रहता है। और अब फिर Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे बाकी लोग वहाँ पे अंदर जाने लगते हैं। और यहाँ पे Luo Feng कहता है कि क्या ये एफ ग्रेड यूनिवर्सिटी पे ये प्योर नेचुरल मेटल से लगा हुआ है, ये तो लगता है ऐसा कि ये सारे ग्रेड्स के ही बने हुए और वहाँ पे वो सारे बंदे इसी के बारे में बात करने लगते लेकिन तभी Luo Feng के माइंड में से बबाता कहती है कि स्टूपिड। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आखिर बबाता ने Luo Feng को किस बात के लिए स्टूपिड कहा होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।